3.4 से question number 3 करेंगे find first 3 common multiples of common multiples निकालने हैं पहले 3 किस-किस के 6 के और 8 के और B part में 12 और 18 के तो multiples वो number होते हैं जो किसी table के अंदर आते हैं जैसे 6 के multiples होंगे 6, 1, 6, 6, 2, 12, 6, 3, 0, 18 6 के table में आने वाले जो numbers होते हैं वो उसके multiples होते हैं हमे common multiples निकालने हैं पहले 3 6 के और 8 के तो पहले तो हम इनके multiples ही लिख लेते हैं तो multiples of 6 multiples 6 यानि यो 6 के table में आएंगे तो 6 का table ही लिखना है 6, 1, 6, 6, 2, 12, 6, 3, 0, 18 6, 4, 0, 24, 6, 5, 0, 30, 6, 6, 0, 36 6, 7, 0, 42, 6, 8, 0, 48 6, 9, 0, 54, 6, 10, 0, 60 मैंने भी यहां तक लिख लिख लिए हैं जरूत पढ़ेगे आगे भी कर लेंगे अब पहले 8 के table लिख लेते हैं तो multiples of 8 multiples of 8 8 के multiples जो 8 के table में number आएंगे 8, 1, 0, 8, 2, 0, 16, 8, 3, 0, 24, 8, 4, 0, 32, 8, 5, 0, 40, 8, 6, 0, 48, 8, 7, 0, 56, 8, 8, 0, 64, 8, 9, 0, 72, 8, 10, 0, 80 अब यह मैंने सिर्फ 10 तक के लिखे हैं आगे जरूत पढ़ेगी तो हम आगे लिख सकते हैं क्योंकि multiples कभी खतम नहीं होते हैं जैसे अगर मुझे 6 के आगे लिखने हो तो इसका अगला multiple क्या होगा 6, 10, 0, 60 6 को 11 से multiply करेंगे तो 66 हो जाएगा और इसको 12 से multiply करेंगे तो 72 हो जाएगा तो multiples कभी खतम नहीं होते हैं अब यहाँ पर मुझे common multiples निकालने हैं और वो भी पहले 3 यानि पहले 3 वो number जो same same आ रहे हैं दोनों tables के अंदर तो ध्यान दीजिए यहाँ पर मुझे 24 दिखा और यहाँ 24 दिखा तो पहला जो number है न वो 24 है यह 24 ऐसा पहला multiple है जो 6 और 8 का जिसे हम LCM भी बोलते हैं least common multiple 24 हुआ एक हमें 3 चाहिए और आगे बढ़ते हैं देखते हैं इसके अंदर दूसरा यहाँ पर 48 और यह 48 दूसरा मेरे को 48 दिखाई दिया तीसरा देखें तो तीसरा यहाँ पर 72 इसमें आ रहा है यहाँ भी 72 है यह 72 हो गया तो इसके अंदर यह पहले तीन common multiples है 6 और 8 के यही मेरे answers है तो answer हो गया है 24 48 और 72 मुझे तीन ही निकालने थे तो मैंने बस यहाँ तक किया है इससे आगे निकालने होते तो आप इस table को आगे बढ़ा सकते थे 6 के table को भी और 8 के table को भी अब यह तो एक तरीका है इसका मैं बिल्कूल आपको आसाम तरीका भी बताता हूँ कि अगर आपको 2, 3, 4, 5, 6 कितने भी multiples दे रखे हो और बिना table को आगे बढ़ाए बहुत लंबा कि यह भी आप कैसे multiples बता सकते हैं तो वो तरीका आप जरूर देखे वो क्या है कि आप सिर्फ पहला common multiple निकाल लेजिए जैसे मैं इस table को यही पर छोड़ देता हूँ यहाँ छोड़ दूँगा इसको मुझे पहला मिल गया ना मुझे पहला common multiple मिल गया 24 तो आगे मुझे table लिखने की जरूर नहीं पड़ेगी तो पहला number तो हो गया है मेरा 24 अब इससे जो next होगा ना वो इसका double होगा यानि into 2 वो 48 होगा second common multiple और जो third common multiple होगा वो 24 का 3 times यानि 24, 3072 और अगर इसमें चौथा भी पूछ लिया होता हमसे तो 24 into 4 यानि की 96 तो बिना table को आगे बढ़ाए हम कितने भी common multiples बता सकते हैं बस हमें पहला पता चल जाना चाहिए तो ये वाला question तो मैंने कर दिया है पूरे multiples दिखा के लेकिन इसका जो next part है ना बी वाला ये हम इस तरीके से करेंगे चलिए अब बी पार्ट शुरू करते हैं तो बी पार्ट के अंदर जो number दे रखे हैं पहले तो उन्हें लिख लेते हैं numbers हैं यहाँ पे 12 और 18 हम मैं लिखता हूँ multiples of 12 और मैं सिर्फ वही तक लिखूँगा इन दोनों के multiples मैं वही तक लिखूँगा जहाँ मेरे को पहला मिल जायागा और मैं वही पर रुख जाऊँगा multiples of 12 तो 12-1-0-12 हुआ 12-2-0-24 हुआ 12-3-0-36 हुआ और 12-4-0-48 हुआ और आगे multiples सलते रहेंगे कभी खतम नहीं होंगे अब 18 के लिख लेते है multiples of 18 18-1-0-18 हो गया 18-2-0-36 हो गया देखे मुझे 36 मिल गया उपर 36 है नीचे 36 है अब इसके आगे मुझे टेबल करने की जरूत नहीं है मुझे पहला common पहला common multiple मिल गया है तो इसके अंदर मुझे 3 निकालने हैं common multiples तो यहां लिखता हूँ मैं common multiples तीन निकालने हैं तो पहला तो यही होगा 36 और जो दूसरा common multiple होगा इनके अंदर वो होगा 36 into 2 यानि 36 को 2 से multiply करेंगे तो 72 अब अगर आप टेबल बढ़ाएंगे भी ना इन दोनों टेबलों को आगे बढ़ाएंगे तो 72, 72 आपको save मिलेगा और इसका जो तीसरा common multiple होगा वो होगा 36 into 3 36 को 3 से multiply के तो यह आएगा 6, 3, 0 18 का 8 और यह 1 और 9 और यह 10 108 तो जबी भी आपको common multiples निकालने हो तो यह ज़रूरी नहीं कि आप पूरा का पूरा टेबल लिखें best method यह होता है कि आप सिर्फ पहला पहला common multiple निकाल ले उसके बाद उनको 2 से multiply करेंगे तो दूसरा आजाएगा, 3 से करेंगे तो तीसरा आजाएगा 4 से करेंगे तो फिर next 4 और 5 से करेंगे तो 5 वा common multiple आजाएगा तो यह तरीका होता है तो इस freedom बस इतना ही next questions के लिए बिलते हैं next video में तब तक के लिए goodbye बढ़ाएगा